गुस्ताख नबी की एक ही सज़ा सर तन से जुदा। दोस्तों, ये स्लोगन आपने सुना होगा। उदयपुर की जो हत्याकांड हुई है, इस स्लोगन की आड़ लेकर, एक धर्म की आड़ लेकर मासूम लोगों की हत्या की गई, जिसको बख्शा नहीं जाना चाहिए। लेकिन अब इस स्लोगन का इतना ज़्यादा मिसयूज़ होने लगा कि मुस्लिमों को बदनाम करने और एक धर्म की आड़ लेकर लोगों के कत्ल में इस्तेमाल किया जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, ऐसा ही मामला हुआ एक मध्य प्रदेश में, जहां पर नफरतियों ने मुस्लिमों को इतना ब्लेम देना चालू कर दिया, जिहादी है जिहादी वो, पूरे ट्विटर पर मुस्लिमों के खिलाफ इतने ट्वीट किए गए और उनको इतना ट्रोल किया गया कि जब सच्चाई सामने आई तो उन सब के मुंह बंद हो गए और जो नफरती बिल से बाहर आकर मुस्लिमों को गालियां दे रहे थे वही नफरती अब वापस बिल में घुस गए हैं। तो पूरी खबर क्या है हम विस्तार से जानेंगे, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा एंड तक देखना और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। तो आगे बढ़ते हैं। दरअसल दोस्तों, ये स्लोगन विवादित बन गया है इस टाइम पर और कई लोगों को, कई बेकसूर लोगों को एक धर्म की आड़ लेकर उनकी हत्याएं की गई, निर्मम हत्याएं की गई और इसका ब्लेम उन अपराधियों को कम और धर्म को ज़्यादा मिला है। इसी का फ़ायदा उठाकर नफरतियों ने भी कुछ ऐसा ही करने की साजिश रची, लेकिन उस साजिश में नाकामयाब हुए। दरअसल दोस्तों, मध्य प्रदेश में निशांक राठौर, लगभग सभी जानते होंगे, जिसको नहीं पता, निशांक राठौर मध्य प्रदेश का रहने वाला था, जो एक engineering student था, जिसका शव यानी जिसकी लाश जो है रेलवे ट्रैक पर पड़ी मिली। लोगों ने आशंका जताई कि ये आत्महत्या है, लेकिन जब गुत्थी और उलझ गई, जब उसके पिता को उसके मोबाइल में एक मैसेज मिला जिसमें लिखा था गुस्ताख नबी की एक ही सज़ा सर तन से जुदा, तो उसके परिवार वालों ने, उसके कम्युनिटी के लोगों ने ये मान लिया कि ये सब जिहादियों ने किया है, मुस्लिमों ने किया है। और ये गुत्थी और भी उलझती चली गई, बवाल हुआ, ट्विटर के अंदर मुस्लिमों को ट्रोल किया गया, मुस्लिमों को बुरा भला कहा गया। लेकिन जब इसकी गुत्थी सुलझी तो सब हैरान रह गए और आप भी हैरान रह जाएंगे, क्योंकि मैं आपको बता दूं कि निशांक राठौर जो है, जिसकी लास्ट रेलवे ट्रैक पर पड़ी मिली थी, जब एसआईटी का इस चीज़ में गठन हुआ, एसआईटी ने इस चीज़ की जांच की तो पाया कि निशांक ने आत्महत्या की थी, ना कि उसको किसी ने मारा था। दरअसल दोस्तों, निशांक राठौर ने 18 मोबाइल लोन ऐप्स, जिसको नहीं पता मैं बता दूं कि प्ले स्टोर पर या ऐप स्टोर पर कई ऐसे ऐप हैं जो ऑनलाइन लोन प्रोवाइड करते हैं ज़्यादा ब्याज दर पर। तो निशांक राठौर ने 18 ऐसे मोबाइल ऐप से लोन ले रखी थी, जिसमें ये कर्ज के अंदर डूबा हुआ था और मन ही मन बहुत ज़्यादा परेशान था। और इसने अपनी बहन से पचास हज़ार रुपये लिए थे कॉलेज में फ़ीस भरने के लिए, लेकिन कॉलेज में उसने फ़ीस नहीं भरी थी, जिस वजह से काफ़ी ज़्यादा डिप्रेस में चल रहा था। तो कुछ दिनों बाद उसकी लाश जो है रेलवे ट्रैक पर पड़ी मिली। के परिवार वालों को उसके मोबाइल में देख करके लगा तो उन्होंने सरकार से जांच की मांग की। तो जब एसआईटी ने इसकी जांच की तो उसने पाया कि जो नबी की शान में गुस्ताखी वाला जो मैसेज था वो उसने खुद अपने आप को भेजा हुआ था। ये सब खुलासे जो है एसआईटी के अधिकारियों ने किए हैं और उन्होंने ये अनुमान लगाया है कि या तो वो खुद को हिंदू राष्ट्रवादियों की नज़र में शहीद दिखाना चाहता था या फिर सरकार से वो कोई वो मुआवजा चाहता था परिवार के लिए। लेकिन नफरती कहाँ चुप बैठने वाले थे, वो ट्विटर पर आकर मुस्लिमों को ट्रोल करने लगे, उनको गालियां देने लगे। तो पूरी रिपोर्ट क्या है मैं बीबीसी के रिपोर्ट के मुताबिक आपको बताने की कोशिश करूंगा। तो बीबीसी की एक रिपोर्ट है, मैं आपको बता देता हूं। मध्य प्रदेश में निशांक राठौर की मौत की जांच कर रहे एसआईटी ने बताया है कि उनकी मौत कर्ज ना चुका पाने के चलते आत्महत्या करने से हुई है। निशांक की हत्या नहीं हुई है जैसा कि पहले संदेह जताया जा रहा था। दरअसल 21 साल के निशांक राठौर का शव 24 जुलाई को मध्य प्रदेश के Raisen जिले में railway track पर मिला था, जिसे पहले भी आत्महत्या का मामला बताया जा रहा था। लेकिन मौत की गुत्थी जब उलझ गई जब उसके पिता को उसी दिन बेटे के फ़ोन में एक मैसेज मिला। अंग्रेजी अखबार हिंदुस्तान टाइम्स के मुताबिक निशांक राठौर के मोबाइल से जो मैसेज पिता को मिला उसमें लिखा था, नबी से गुस्ताखी नहीं, गुस्ताख नबी की एक ही सज़ा, सर तन से जुदा। इसी तरह का मैसेज उसके दोस्तों के पास भी गया था। इसके साथ ही उसमें लिखा था कि राठौर साहब आपका बेटा बहुत ज़्यादा बहादुर था। एसआईटी ने बताया कि निशांक के मोबाइल फ़ोन से अपने पिता के लिए लिखा गया आखिरी मैसेज हिंदी में था, जिसमें सर तन से जुदा करने की बात कही गई थी। उन्होंने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर भी इसी तरह का मैसेज पोस्ट किया था। एसआईटी अधिकारियों के मुताबिक निशांक ने कुछ लोगों से और करीब 18 ऑनलाइन लोन ऐप से कर्ज ले रखा था और उनके पास कर्ज चुकाने के पैसे नहीं थे। अधिकारियों ने कहा वो आत्महत्या थी। आत्महत्या से एक दिन पहले 23 जून को निशांक ने कॉलेज की फीस भरने के लिए अपनी बहन से पचास हज़ार रुपये लिए थे, लेकिन उसने फीस नहीं भरी। अधिकारियों के अनुसार हो सकता है कि निशांक मैसेज भेजकर हिंदू राष्ट्रवादियों के समर्थन के लिए खुद को शहीद दिखाना चाहता हो या अपने परिवार के लिए सरकारी मदद चाहता हो। और दोस्तों आप इस पर क्या सोचते हैं, अपनी राय भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और दोस्तों उम्मीद करता हूं वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। इन्फॉर्मेटिव लगी हो वीडियो को ज़रूर लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और फेसबुक पर देख रहे हो तो पेज को फॉलो करना। तो मिलते हैं ऐसी किसी इन्फॉर्मेटिव सी वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।